और इस वक्त अर्विन केजरिवाल गुजरात में हैं और वहां एक चुनावी रैली को संबोधित कर रहे हैं यह हमारा संकल पत्र वो सब जूटे होते हैं गारंटी मतलब आप टीवी खरीदने जाते हो मार्केट से टीवी वाला आपको दो साल की गारंटी देता है कि अगर दो साल में टीवी खराब हो गया तो वापस मैं आपको पांच साल की गारंटी दे रहा हूँ अगर हमने काम नहीं किया तो पांच साल के धक्के मारके हमको बाहर निकाल देना हमको गुजरात में मत घुसने देना अगली बार और ये केजरीवाल की गारंटी तूटती नहीं है कभी पक्की गारंटी है एक एक शब्द में सोच के बोलता हूँ पहली गारंटी जो भी महेश भाई ने कहा आदिवासी समाज के लिए हमारे समफिधान के अंदर अलग वेवस्था की गई है यहां ये डॉर पर नामक एक अच्छी नसल की भेड को पालते हैं पाल कर हर साल 40 से 50 लाग कमाते हैं आपको भी करना है उनसे सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए आदिवासी समाज का संस्कृती अलग है बहुत गरीब है इसलिए बाबा साब अमबेट करने समफिधान के निर्माताओं ने आदिवासी समाज के लिए फिफ्थ शिडूल बनाया पांचवाँ शिडूल बनाया लेकिन किसी ने लागू नहीं किया आम आदमी पार्टी को वोट दो, पहली बार गुजरात के अंदर फिफ्थ शिड्यूल लागू करके दिखाएंगे आपको मेरी गारंटी है दूसरी पेशा एक्ट आया पेशा एक्ट कहता है गाहों सभा, ग्राम सभा विधान सभा से भी बड़ी होगी संसद से भी बड़ी होगी जो ग्राम सभा तै करेगी वही पक्का उसके ओपर किसी को अधिकार नहीं दी गया उसको ये मानते ही नहीं है ग्राम सभा बिचारी कहती रहती है प्रस्ताव पारित करती रहती है ये पुलिस बेज़ के सारी जमीनों पर कबजा कर लेते हैं करते हैं की नहीं करते हैं अब ऐसे नहीं होगा अब ग्राम सभा सुप्रीम करके दिखाएंगे गुजरात के अंदर ग्राम सभा सुप्रीम होगी जो ग्राम सभा कहेगी वही होगा पेसा एक्ट को लागू करके दिखाएंगे पेसा एक्ट को गुजरात के अंदर पहली बार लागू करके दिखाएंगे तीसरी बात ट्राइबल एडवाईजरी कमिटी उसका मतलब है ये तैय करना की आदिवासी छेतर के अंदर कितना पैसा कहां खर्चोना चाहिए आदिवासी लोगों के विकास के लिए क्या काम करना चाहिए आदिवासी समाज के क्या मुद्दे हैं उनका निस्तारन कैसे करना चाहिए तो ये तो ट्राइबल वाले ही बताएंगे ना अधिवासी समाजी तो बताएगा उनकी क्या समस्या है उसके चेयर्मेन के रूप में मुख्यमंतरी बैठ जाते है मुख्यमंतरी को क्या पता अधिवासी समाज के क्या समस्या है ये बंद करेंगे ट्राइबल एडवाईजरी कमेटी का चेरमेन हो गए आदिवासी समाच से कोई वेक्टी को ट्राइबल ऐसे वेक्टी को बताएंगे जो समाच के बारे में जानता है आदिवासी समाच के वेक्टी को बनाएंगे ऐसे वेक्टी को जो की समाच जिसकी इज़त करता है और समाच जो समस्याओं को जानता है दोस्तों मैं आपसे पूछना चाहता हूं दिल्ली में जब हमारी सरकार बनी बिजली बहुत महंगी थी 2015 में हमारी सरकार बनी उसके पहले बिजली बहुत महंगी थी हमने दिल्ली में आगे सब के लिए बिजली फ्री कर दी दिल्ली में फ्री बिजली मिलती है फ्री बिजली मिलती है फ्री मतलब जीरो भी लाता है जीरो कोई टैक्स ये फलाना डिमका कुछ ने जीरो भी लाता है पंजाब में अभी कुछ दिन पहले चार-पंच महीने पहले हमारी सरकार बनी है मार्च में हमने पंजाब में कहा था हमारी सरकार बनेगी हम बिजली फ्री करेंगे तीन महिने के अंदर सरकार बनते ही तीन महिने के लिए तो गुजरात में हैं इस वक्त अर्विन केजरिवाल छोटा उदैपूर में एक चुनावी रहली को सम्मोधित कर रहे हैं पाल कर हर साल 40-50 लाग कमाते हैं आपको भी करना है उनसे सीखना है तो फ्रीडम आपको अभी डाउनलोड कीजिए